राजस्थान सरकार के कैबिनेट मंत्री मदन दिलावर करौली जिले के दौरे पर रहे, जहां उन्होंने मां कैला देवी के दर्शन किए। भाजपा युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष प्रताप पाकड़ ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर ज्ञापन दिया गया। आपको बता दें कि सपोटरा में आज पंचायत राज एवं शिक्षा मंत्री मदन दिलावर करौली दौरे पर कार्यकर्ताओं ने उन्हें ज्ञापन दिया। कांग्रेस सरकार के कार्यकाल में पंचायत राज मंत्री है रमेश मीणा के कार्यकाल में सपोटरा में सरपंचों ने जो कार्य कराए थे, उन समस्त कामों उच्च स्तरीय जांच कमेटी गठित करवा के जांच करवाई जाए। वहीं भाजपा नेता प्रताप पाकड़ कोडियानी ने कहा कि जनता से विधानसभा चुनाव में कांग्रेस सरकार के भ्रष्टाचार को लेकर आमजन ने वोट दिए थे। आम जनता के सरपंचों ने कोई काम नहीं किया है। वहीं कांग्रेस सरकार में राजनीतिक षड्यंत्र के तहत भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया गया, झूठे मुकदमे दर्ज करवाए गए, उन मुकदमों को वापस लिया जाए। विभिन्न संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज किया, ऐसे मुकदमे की जांच करवाई जाए। इस दौरान भाजपा जिलाध्यक्ष बृजलाल डिकोलिया, सपोटरा विधायक हंसराज मीणा, भाजपा युवा मोर्चा मंडल अध्यक्ष प्रताप पाकड़, चंदन विडरवास सभी भाजपा कार्यकर्ता एवं पदाधिकारी मौजूद रहे।
माननीय पंचायत राज मंत्री आज करौली दौरे पर आए और उनको आज मैंने सपोटरा क्षेत्रीय समस्या जो पंचायत राज मंत्री थे कांग्रेस सरकार में रमेश मीणा के कार्यकाल में कराए गए समस्त सरपंचों की जांच के लिए ज्ञापन दिया है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं पर कांग्रेस सरकार में जो झूठे मुकदमे लगे थे उन मुकदमों को वापस लेने के लिए ज्ञापन दिया है। और जिस तरह से कांग्रेस सरकार में झूठे मुकदमे लगाकर लोगों को प्रताड़ित किया, उनकी जांच नहीं हुई। मस्तराम हत्याकांड, हाड़ौती, मोना सैनी हत्याकांड, मंडरायल, भाई विजय सिंह गुजर हत्याकांड जो श्यामपुर के थे, उनके जो मुजरिम थे आज खुलेआम घूम रहे हैं। पुलिस को का पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही। ऐसे दोषियों को सज़ा दिलाई जाए। इस संदर्भ में आज मैंने माननीय पंचायत राज मंत्री, शिक्षा मंत्री को ज्ञापन दिया है।